Nitish Kumar ji प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नहीं हैं, न हमारी पार्टी ने कभी कहा है, न हमारे ऑफिशियल Twitter से है, न मुख्यमंत्री जी ने कभी इच्छा व्यक्त की है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, महत्वपूर्ण उद्देश्य है।
हम्म।
हमारे नाम से चिढ़ क्यों पैदा होता है? हम तो कहीं है ही नहीं, न हम कह रहे हैं हम रेस में हैं, लेकिन उसके बावजूद हम 45 एमएलए की पार्टी हैं, तब बिना हमारा नाम लिए दिल्ली का जाप नहीं पूरा होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
माननीय उपेंद्र कुशवाहा जी कहाँ से यात्रा प्रारंभ करने वाले हैं? कहाँ? मुझे जानकारी नहीं है।
जल्द ही निकालने वाले हैं।
ज-, जहाँ से निकाले, लेकिन चंपारण नहीं जाना चाहिए। जहाँ राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की कर्मभूमि हो वहाँ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि गोडसे को मानने वाले के साथ खड़ा होना ये राजनीति में जघन्य अपराध है।
हम्म।
और साथ ही साथ सम्राट अशोक के यहाँ से करना चाहिए। सम्राट अशोक के नाम पर तो bihar बहुत काम हुआ है। सवर्ण लोगों को जो रिजर्वेशन मिला है 10%, तो जैसे पिछड़ा वर्ग और दलित को आप छात्रवृत्ति देते हैं, मोदी जी क्यों नहीं देते हैं उसको? वो तो गरीब आदमी है। कि अमित शाह जी पूर्णिया वाला हाल मत करिएगा, यहाँ आइएगा तो जरूर रामायण हाथ में रखिएगा, क्योंकि अभी र-, भगवान राम की चर्चा bihar में बहुत होती है। और रामायण पर हाथ रख करके जरूर बोलिएगा कि मैं आया हूँ स्वामी सहजानंद सरस्वती के जयंती के कार्यक्रम में।
हम्म। हम्म।
बी-, नीति, माननीय Nitish Kumar जी ने स्वामी सहजानंद सरस्वती की आदमकद मूर्ति भी लगाई bihar में।
हम्म। हम्म। हम्म।
माननीय Nitish Kumar जी ने स्वामी जी की जयंती को राजकीय समारोह का दर्जा दिया है।
हम्म।
हम आए हैं, हम एकदम हिम्मत बांध करके कह रहे हैं, यहाँ रामायण पर हाथ रख के यहाँ, यहाँ से जाएंगे और भारत रत्न स्वामी सहजानंद सरस्वती को मिले, इसकी हम सार्वजनिक घोषणा करेंगे।
अरे यहाँ नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar जब एनडीए से अलग हुए थे तो उनका एक ही, अ, मन-, मंसूबा था कि 2024 का जो चुनाव होना है उसमें, अ, बीजेपी के खिलाफ चुनाव लड़ना है और साथ ही साथ देश से जो है बीजेपी को खात्मा करना है। हालांकि अपने ही वो जाल में Nitish Kumar फंस गए। ऐसा इसलिए क्योंकि आप, अ, बीते समय से देख लीजिए, जब भी bihar, जब से बिहा-, bihar में mahagathbandhan की सरकार बनी है तब से Nitish Kumar सीएम और पीएम के जाल में जो है वह फंस चुके हैं। हमारे साथ बात करने के लिए हैं bihar विधान परिषद के सदस्य और JDU के मुख्य प्रवक्ता Neeraj Kumar. Nitish Kumar सीएम और पीएम वाला जाल में फंसे हुए हैं, अपने ही इर्द गिर्द अपने ही सगे संबंधियों के साथ में, कैसे उससे आप लोग मुक्त कराइएगा? सबसे पहला सवाल।
जाल और Nitish Kumar, Nitish Kumar की राजनीतिक यात्रा जो रही है, 7 एमएलए 95 में जीता था, 4 एमएलए भाग गए थे और Nitish Kumar ने उस यात्रा की शुरुआत की।
हम्म। हम्म।
और Nitish Kumar ने राजनीति में bihar में अपनी व्यावहारिकता 2015 के चुनाव में भी स्पष्ट कर दिया, जब पूरे देश के अंदर में र-, नरेंद्र मोदी जी का जो रथ था बहुत तेज़ी से दौड़ रहा था, bihar में उसको लगाम लग गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और Nitish Kumar जी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नहीं हैं, न हमारी पार्टी ने कभी कहा है, न हमारे ऑफिशियल Twitter से है, न मुख्यमंत्री जी ने कभी इच्छा व्यक्त की है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, महत्वपूर्ण उद्देश्य है कि गैर भाजपा मोर्चा।
हम्म।
तो भाई हम तो कह रहे Nitish Kumar अगर कुछ भी नहीं है तो डेढ़ साल से परेशान का है लोग भाई?
एक सवाल यहाँ पे आपको रोकेंगे।
नीतीश को
आपने कहा कि हम इच्छा प्रकट नहीं किए, हमारे नेता कभी नहीं इस बात को बोले, लेकिन आप ही जरा याद करिए, खुले मन से हाल ही में महाअधिवेशन जो हुआ आप लोगों का माले के बैनर तले, उसमें Nitish Kumar ने इच्छा प्रकट नहीं की, उसमें Nitish Kumar अपने मन की बात को नहीं कहा, लेकिन कांग्रेस ने तो स्वीकार नहीं किया, कांग्रेस ने तो पहले इसको खारिज कर दिया।
नहीं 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 नहीं, पहले पहले अरे हाँ, तो हम तो बोल रहे हैं, हम तो मात्र तैताल पैंतालीस एम एल ए के पार्टी हैं भाई, काहे परेशान है लोग हमसे?
तो आप देश के विपक्षी पार्टियों को एकजुट करने की बात कर रहे हैं।
बहुत साधारण, इस पूरे देश के अंदर में मात्र पैंतालीस गो एम एल ए हमारा है, तो हमारी उपयोगिता है ही नहीं, तो हमारे नाम से चिढ़ क्यों पैदा होता है? हम तो कहीं है ही नहीं ना, हम कह रहे हैं हम रेस में हैं, लेकिन उसके बावजूद हम पैंतालीस एम एल ए की पार्टी हैं, तब बिना हमारा नाम लिए दिल्ली का जाप नहीं पूरा होता है।
हम्म। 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 हम्म।
जब जब आएगा Nitish Kumar, Nitish Kumar, Nitish Kumar से इतना असहनीय दर्द क्यों होता है? अगर Nitish Kumar में ताकत नहीं है तो Nitish Kumar जी का तो नाम लेने में कोई ताकत नहीं मिल रहा है, कोई एनर्जी नहीं है, कोई वैकल्पिक राजनीति में उनका कोई दशा और दिशा नहीं है, तो काहे चिंता व्यक्त कर रहे हैं Nitish Kumar का?
हम्म।
हम तो अपने रास्ते चल पड़ रहे हैं।
लेकिन विपक्ष का आरोप है ना, Nitish Kumar ने काम किया वो उसमें भी कोई दो राय नहीं है, लेकिन Nitish Kumar एक जगह टिकते नहीं है। अब आपको बताते हैं कि आप लोग सात घटक दल मिलकर के सरकार चला रहे हैं, आपके सहयोगी बने थे उपेंद्र कुशवाहा, वो भी अपना बोरिया बिस्तर लेकर अलग हो गए। अब हम पार्टी की बारी है, जीतन राम मांझी भी अब आपके हिस्सा नहीं बनने वाले हैं, ऐसा ऐसा कहा जा रहा है। अब आप लोग क्या करिएगा?
देखिए, इस जनता दल यू के बारे में एक बात समझ रखना चाहिए, यहाँ नेता अगर बन के आए हैं और ट्रांसफ़र पोस्टिंग करिएगा, कभी आइएगा जाइएगा, तो आप आते जाते हैं।
हम्म। हम्म।
माननीय उपेंद्र कुशवाहा जी हमारी पार्टी के नेता थे, Nitish Kumar जी ने उनको विधानसभा भेजा, राज्यसभा भेजा, विपक्ष का नेता बनाया, विधान परिषद भेजा, लेकिन जरा पता लगा लीजिए कि इनका पंचायत जो होगा वो पंचायत का अध्यक्ष भी इनके साथ नहीं गया, इनका प्रखंड अध्यक्ष भी नहीं गया, जहाँ चुनाव लड़े और जहाँ पैतृक घर है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसका मतलब कि जब आप लोगों से जुड़े हुए नहीं हैं तब ना हवा हवाई किला बनाइएगा तो समझ में नहीं आएगा, इसलिए वो अलग विषय है, उस विषय में मैं नहीं पढ़ता हूँ।
हम्म।
मैं सीधे तौर पर यह कहता हूँ कि जनता दल यू ने जो स्पष्ट समझ बनाई है, कौन मेरे साथ है कौन नहीं रहेगा, कारवां हमने सजाया है और कारवां को सजा करके हम ले जाएंगे, वैकल्पिक राजनीति, और वह काम के आधार पर।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम ऐसा लोग नहीं है कि हम पंद्रह लाख दे देंगे तो नौकरी दे देंगे, तो आतंकी घटना में जो मारा गया उसको नौ, नौकरी दे देंगे, दर्शन भी दुर्लभ।
आप भी पीछे मत हटिएगा, आपने भी खुले मन से आश्वासन दिया है युवाओं को कि 10 लाख नौकरी जो है हम देंगे।
अरे बिल्कुल,
तेजस्वी यादव का 10 लाख था, 10 लाख Nitish Kumar जी ही बढ़े हैं, उसका भी आप लोग गिनती साथ में करिएगा सिर्फ के।
अरे बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अरे भाई हम तो बता रहे हैं, जरा रोजगार पर कोई विमर्श कर ले देश के अंदर में।
एक सवाल है, समाधान यात्रा पर Nitish Kumar ने हाल ही से लौटा है।
नहीं नहीं, और भले रोजगार।
एक चीज, एक चीज, अब जीतन राम मांझी गरीब यात्रा संपर्क यात्रा निकाले हैं, उपेंद्र कुशवाहा यात्रा पर निकलने वाले हैं, कितना नुकसान जदयू को होने वाला है, खासतौर से Nitish Kumar का?
माननीय उपेंद्र कुशवाहा जी कहाँ से यात्रा प्रारंभ करने वाले हैं? कहाँ? मुझे जानकारी नहीं है। ज, ज, जहाँ से निकाले, लेकिन चंपारण नहीं जाना चाहिए।
जल्द ही निकालने वाले हैं।
जहाँ राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की कर्म भूमि हो वहाँ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि गोडसे को मानने वाले के साथ खड़ा होना ये राजनीति में जघन्य अपराध है।
हम्म।
और साथ ही साथ सम्राट अशोक के यहाँ से करना चाहिए। सम्राट अशोक के नाम पर तो bihar बहुत काम हुआ है। वहीं साक्षात संकल्प लेकर के कि जो आपको अपमानित किया हम उसके साथ चल पड़े, वही यात्रा की शुरुआत करिए। bihar की जनता प्रतीक्षारत है।
एक अंतिम सवाल है, आप लोग कब तक युवाओं को रोजगार दीजिएगा?
अरे यहाँ हाँ नहीं, मैं बता रहा हूँ, मैं मैं बता रहा हूँ, नहीं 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 नहीं, जो लोग यह भ्रम फैलाते हैं मैं उनको जानकारी देता हूँ।
जो लाठी चार्ज, लाठी चार्ज किया जा रहा है, युवा परेशान है, बेहाल है।
योग्यता परीक्षा पास करने का मतलब, पात्रता परीक्षा पास करने का मतलब नौकरी की गारंटी नहीं है। कोई एमए पास कर जाए कहे कि हम लेक्चरर हो जाएंगे, यह संभव है क्या? पात्रता परीक्षा आपने पास किया। और शिक्षक में के मामले में मैं पूरे चुनौती के साथ कहता हूँ कि देश का मान और शिक्षा विभाग का डेटा निकाल लें लोग, प्राइमरी टीचर में जो हमारा शिक्षक छात्र अनुपात है देश में सबसे आगे है, सबसे ज़्यादा हम लोगों ने बहाली किया है।
हम्म, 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 हम्म,
कोई जानता था कि तकनीकी सेवा आयोग है, अगर बहाली नहीं किए तो bihar की बेटी कैसे हर थाने में मिल रही है, कैसे हर चौक चौराहे पर वह काम कर रही है?
हम्म।
ये बहाली नहीं हुआ तो कैसे हुआ? इंजीन इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग की पढ़ाई होती थी bihar में, एक सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज एक दो था, आज देखिए इंजीनियरिंग की पढ़ाई हो रही है।
और दुर्भाग्य है कि bihar के इंजीनियर जो हैं वो दूसरे जगह जाने पर मजबूर हैं।
नहीं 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 नहीं, अरे भाई इसका क्या मतलब है? देश का नागरिक अगर अमेरिका में जा रहा है तो कहेगी भाजपा की पलायन हो रहा है।
हम्म?
अरे हम, अरे हम, अरे
पढ़ाई लिखाई भी bihar में नहीं हो पा रहा है सर। bihar में आप लोगों ने यूनिवर्सिटी, अब देखिए उस पर शिक्षा पे बहुत लंबी बातें हो जाएगी, आप लोग बहुत दावे करते हैं लेकिन दावे सही नहीं होता है आपका।
नहीं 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 ना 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 ना, हर प्रश्न का जवाब हम रखते हैं, कहीं दिक्कत नहीं है। जोगियों जी का यूनिवर्सिटी का कहिएगा तो हम खाता बही निकाल के दे देंगे, कर्नाटक का भी निकाल के दे देंगे, यहीं कहीं नहीं। bihar के बारे में एक नकारात्मक बातें की जाती है। bihar के बारे में कब चर्चा हुआ कि चनपटिया मॉडल है? कोई बोला? कोई बोला कि जीविका की दीदी इतना बड़ा काम कर करके देश में, देश में सबसे ज़्यादा जीविका की दीदी है, bihar में, ये तो कोई चर्चा नहीं करता। एक लाख है जीविका दीदी, एक लाख है उत्तर प्रदेश में, तो लाइव टेलीकास्ट हो रहा है। यहाँ एक करोड़ लोग उससे लाभान्वित है तो कोई नहीं जान रहा है। यहाँ कोई नहीं जान रहा है कि बीस रुपया महीना में इंजीनियरिंग की पढ़ाई करवाई जा रही है, ये चर्चा कहीं नहीं होता है। पाँच रुपया में पॉलिटेक्निक पढ़ाया जा रहा है सरकारी पॉलिटेक्निक बच्चों को, इसकी कोई चर्चा नहीं करता है। स्वतंत्रता बड़ा का राष्ट्रवादी हैं दिल्ली में बैठे हुए लोग, तो स्वतंत्रता सेनानी के तीसरा पीढ़ी को देते हैं आरक्षण। सवर्ण लोगों को जो रिजर्वेशन मिला है दस प्रतिशत, तो जैसे पिछड़ा वर्ग और दलित को आप छात्रवृत्ति देते हैं, मोदी जी क्यों नहीं देते हैं उसको? वो तो गरीब आदमी है।
25 फरवरी को bihar एक बड़ा, bihar के लिए बड़ा होने जा रहा है, क्योंकि उस दिन अमित शाह भी आ रहे हैं, आप लोगों का भी कार्यक्रम है। लेकिन देखिए स्थितियां ऐसी बनी हुई है कि कांग्रेस अलग अधिवेशन अपना कर रहा है, कांग्रेस का अलग ही वहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में जो है उन, अलग ही उन लोगों का चल रहा है। तो एक मंच पर फिर आप लोग आने का भी बात कहते हैं, फिर आप लोगों की बनती भी नहीं है, तो फिर ये कौन सा है?
नहीं नहीं नहीं, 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 और
bihar में आप आपको बता देते हैं, bihar में जिस गठबंधन की आप बात करते हैं, सुधाकर सिंह पर अब तक के तो राजद ने कार्रवाई नहीं की, उसके बाद अब उनके सिपाही अब बोलने के लिए तैयार हो गए कि हमारा के, केंद्रीय नेतृत्व जो है वो सीएम को लेकर के फैसला कर दिया है, तारीखों का ऐलान होना बाकी है। अब Nitish Kumar का संकट जो है टलने का नाम नहीं ले रहा है, बल्कि बढ़ता ही जा रहा है। अब आपके पास एक ही चीज बचा हुआ था, वो है सीएम का पद। अब उस पर भी आप लोगों का संकट है, तो इसको कैसे बचाइएगा और कैसे अब राजद को हैंडल करिएगा?
वो हम लोग का जो जन्म कुंडली देखता है राजनीति का, वो हरदम उल्टे जा, उल्टे हो जाता है।
बोल रहा है राजद के कई प्रवक्ता हैं, कई नेता हैं, मंत्री हैं जो बोल रहे हैं कि केंद्र नेतृत्व हो तय तय कर दिया है कि इस दिन bihar में पीएम बन, सीएम बनेंगे।
अरे बोल तो रहे थे। अरे भाई, जो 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 25 तारीख को देश के गृह मंत्री आ रहे हैं ना अमित शाह जी, तो जब 2015 का विधानसभा चुनाव हुआ था तो उस समय घोषित कर दिए थे कि Nitish Kumar अन्य मार्ग से इतना बजे निकलेंगे, राजभवन जाएंगे, इस्तीफा देंगे और हम लोग सरकार बनाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो हम उम्मीद यह करते हैं कि अमित शाह जी पूर्णिया वाला हाल मत करिएगा, यहाँ आइएगा तो ज़रूर रामायण हाथ में रखिएगा, चूँकि अभी भगवान राम की चर्चा bihar में बहुत होती है, और रामायण पर हाथ रख करके ज़रूर बोलिएगा कि मैं आया हूँ स्वामी सहजानंद सरस्वती के जयंती के कार्यक्रम में।
हम्म। हम्म।
नीति, माननीय Nitish Kumar जी ने स्वामी सहजानंद सरस्वती की आदमकद मूर्ति भी लगाई bihar में।
हम्म। हम्म। हम्म।
माननीय Nitish Kumar जी ने स्वामी जी की जयंती को राजकीय समारोह का दर्जा दिया है।
हम्म।
हम आए हैं, हम एकदम हिम्मत बांध करके कह रहे हैं, यहाँ रामायण पर हाथ रख के यहाँ, यहाँ से जाएंगे और भारत रत्न स्वामी सहजानंद सरस्वती को मिले, इसकी हम सार्वजनिक घोषणा करेंगे।
अरे यहाँ सुरेंद्र यादव को क्या कहिएगा जो सेनाओं को लेकर के जो
सुरेंद्र यादव गलत का गलत है, सेना के पराक्रम पर कोई बात बोलेगा तो कतई मंजूर किया सकता है क्या?
गुलाम रसूल बलियावी आपके किए, तो आप लोगों ने क्या किया?
कोई रहे कोई, हम तो बोल तो रहे हैं, अब उससे ज़्यादा कड़ा प्रतिवाद होता है जो मैंने प्रतिवाद किया।
आपकी बातों पर को तेजस्वी यादव पर कोई असर नहीं पड़ रहा है नीरज जी, न JDU के कोई नेताओं का असर पड़ रहा है।
नहीं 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 ना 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 भाई, तो भीम सिंह कौन पार्टी में है? भीम सिंह कहाँ है? भीम सिंह तो आज भारतीय जनता पार्टी के नेता जिन्होंने यह कहा था कि सेना के लोग तो मरते रहते हैं, सेना के पराक्रम पर, पर कोई सवाल उठाए, सेना के शौर्य और साहस पर कोई सवाल उठाए और सेना पर कोई टिप्पणी करे, यह देश का कोई भी नागरिक और कोई भी राजनैतिक दल जिसको देश के प्रति सम्मान का भाव होगा वह कतई मंजूर नहीं कर सकता है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप सुन रहे थे क्या कुछ करना था जदयू के मुख्य प्रवक्ता Neeraj Kumar का। इस खबर बस इतना ही। बने रहिए News4Nation के साथ। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। धन्यवाद।